घर पर रखे हैं लड्डु गोपाल तो इन नियमों का करें पालें। भवान शी कृष्णि के लड्डु गोपाल स्वरूप को सभी ने देखा है। कई लोग तो लड़ु गोपाल के मन मोहक स्वरूप के इसमें भक्त हो जाते हैं कि वो घर में भी लड़ु गोपाल की पतिमा स्वापित करने के हैं वहीं कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो अपने घर के मंदिल में लड़ु गोपाल को रखना तो जाते हैं मगर उन्हें लड्डु गुपाल की पतिमा को रखने के सही नियम या कायदे नहीं पता होते आपको बता दें कि अन्य देवी देवताओं से अधिक लड्डु गुपाल की सेवा करनी होती है क्योंकि ये श्री कृष्ण का पाल स्वरूत है इसलिए घर पर यदि आप लड्डु गुपाल की पतिमा रख रही हैं तो आपको इन्हें रखने के कुछ नियमों का पालन जरूर करना चाहिए जिस तरह आप रोज स्नान करते हैं ठीक उसी तरह आपको रोज लड्डु गुपाल को भी स्नान कराना होगा लड्डु गुपाल को स्नान कराने के लिए आपको दूद, दही, शेहत, गंगा जल, घी का इस्तमाल करना चाहिए लड्डु गुपाल को स्नान कराने के लिए शंक का इस्तमाल करेंगे तो इस से मातल लक्ष्मी भी प्रसन हो जाएंगी आपको बता दें कि शंख में बेवी लक्षमी का वास होता है लड़ु गोपाल को स्नान कराने के बाद जो मिश्रन बने उसे पंचामित समझ कर आप पी भी सकते हैं इतना ही नहीं आप इस मिश्रन को तुलसी के पौधे पर विशर्जत भी कर सकते हैं इस बात का विशेश ध्यान रखें कि इस मिश्रन को नाली में न वहाएं स्नान कराने के बाद लड़ु गोपाल का श्रिंगार भी जरूर करना चाहिए वैसे तो धार्मिक माननताओं के अनुसार जो वस्त्र लड़ु गोपाल को एक बार पहना चुके हैं उसे दोबारा ना पहनाए यदि आप नियमित रूप से लड़ु गोपाल को नए वस्त्र अर्पित ना कर सकी तो आपको पुराने ही वस्त्रों को धो कर लड्डू गोपाल को पहनाना जाएए इसके साथ ही लड्डू गोपाल का रोज शिंगार करें उन्हीं चंदन का टीका लगाएं और फिर उनकी नजर भी उतारें लड्डू गोपाल को नियमत रूप से चार भोग चड़ाएं धार्मिक महत्व के अनुसार भगवान श्री कृष्ण शाका हारी थे और स्वात्रिक भोजन ही करते थे इसलिए जिस घर में लड्डू गोपाल विराजमान हो उस घर की रसोई में क्यास लैसू और मास नहीं पकना जाएए आप रसोई में जो भी भोजन पकाएं उसका भोग लड्डू गोपाल को जरूर लगाएं वैसे आप माखन मिश्री, बूंदी के लड्डू, खीर और हलवे का प्रसाथ भी चड़ा सकते हैं आपको बता दे कि श्री कृष्ण को खीर अती प्रिये है अगर आप कम मीथी और बिना मेवे की खीर का भोग लड्डू गोपाल को चड़ाती हैं तो वो आप से अती प्रसन्मिफ हो जाएंगे जब जब लड्डू गोपाल को भोग लगाएं तब तब उनकी आर्थी करना ना भूले भगवान श्री कृष्ण की आर्थी के साथ ही आपको धूप बत्ती भी जरूर जलानी चाहिए भगवान श्री कृष्ण को बेले के फूल और केल्या अती प्रिये होता है आर्थी करते वक्त आप लड्डू गोपाल को ये चीज़े भी जरूर अर्पित करें इसके साथ ही लड्डू गोपाल के पास श्री राधारायनी की प्रतिमा जरूर रखें और उनकी भी आर्थी करें दिन में चार बाल लड्डू गोपाल की आर्थी करना अनिवारे होता है लड़ु गोपाल को यदि घर पर स्थापित किया है तो उनका ख्याल आपको बिल्कुल वैसे ही रखना होगा जैसे घर के छोटे बच्चे का रखा जाता है इसलिए घर में लड़ु गोपाल को कभी अकेला ना छोड़े खास तोर पर यदि आप लंबे वक्त के लिए कहीं जा रहे हैं तो लड़ु गोपाल को अपने संग लेकर जाएं और जहां जहां जाएं वहां वहां उनकी पूजा भी करें इसके साथ ही रात के समय और दोपहर के समय लड़ु गोपाल को शयन भी कराएं अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल जीवांजली को सब्सक्राइब करें